ये है मोकिंग बर्ड जिसका काम बड़े-बड़े कैक्टस पर बैठ कर पूप करना है। दरसल इसकी पूप में ये पीले रंग के कीमती रेगिस्तानी ट्रिस्ट्रिक सीट्स होते हैं। जिन्हीं ये पूप के जरीए कैक्टस पर छोड़ देती है। दिन के समय में इन सीट्स में से एक टेंटिकल निकलता है, जोकि कैक्टस पर चिपक कर रात होने का इंतजार करता है। क्योंकि रात के समय कैक्टस ऑक्सिजन को छोड़ने और काबन डायॉकसाइड इनहेल करने के लिए अपने पोर्स खोलता है। और तभी मॉपा आपकर ये टेंटिकल कैक्टस की बॉड़ी में खुश जाता है। और धीरे धीरे कैक्टस को अंदर से खाता रहता है। और करूबन एक साल बाद कैक्टस को चीर कर ये लिएकिस्टान का खूबसूरत फूल निकलता है। जिस पर आने वाले फलों को ये चड़िया खाकर फिर से दूसरे कैक्टस पर पॉलिनीर कर देती है और ये साइकल ऐसे ही चलती रहती है.